दिल्ली की ड्रावनी जगए जहां शाम होने के बाद परिंदा भी पर नहीं मारता है दिल्ली के इतिहास में देखे तो मुगलों का दिल्ली पर शाशन लंबे वक्त तक था मुगलों ने यहां कई किले मिनार बनवाए जो आज भी दिल्ली की धरोहर है लेकिन दिल्ली में कुछ ऐसे किले और महल है जहां पर लोग जाने से डरते हैं शाम होने के बाद उन जगों पर किसी को जाने नहीं दिया जाता लेकिन महल मिनारों के अलावा और भी ऐसे जगे हैं जिसे बारे में ड्रावने कहानिया सुनाई जाती है आईए जानते हैं कि दिल्ली के भूतिया और ड्रावने जगों के बारे में दिल्ली कंटोन मेंट या आसान शब्दों में दिल्ली केंट कह सकते हैं इस इलाके में आर्मी छामनिया है यहां चारों तरह जंगल है यह रास्ता काफी सुनसान है कहते हैं रात के समय यहां से कोई गाड़ी गुजरती है तो एक औरत सफेद लिवास में आप से लिफ्ट मांगती है अगर आप गाड़ी नहीं रोकते तो वो गाड़ी का पीछा थोड़े दूर तक भाग कर करती है इस जाबनी महिला की गती गाड़ी जितनी होती है आपको बता दे कि सफेद लिवास वाली मह क्विला को देखने की क्रिष्ची कई लोग कर चुके हैं लेकिन आज तक किसी जानमाल के हानी की ख़बर नहीं आई फिरोज शाह कोटला किला मूगल बाश्चा फिरोज शाह तुगलक ने इस के ले को बनवाया था लेकिन ये किला आज खंडर हो चुका है इस के को लोग भूतिय किला कहते हैं क्योंकि आसपास के लोगों ने बताया कि यहां गुरुवार को शाम में मों बत्तिया और अगर बत्तिया जलती दिखाई देती हैं दूसरे दिन किले में कठोरे में दूद और कच्छा अनाज भी रखा दिखाई देता है यह घटनाएं अक्सर ह होती है इसको अभी तक समझां नहीं जा सकता है क्योंकि यह किला शाम को बंध हो जाता है तो रात में ऐसा कॉंड करता है इसी के चलते इस किले को भी भूटिय practical का जाने लगा है खूनी नदी रोहनी, रोहनी का खूनी नदी लाका काफी सुनसान है, यहां बहुत कम लोग आते हैं, नदी के आसपास कोई नहीं जाता, केवल पुलीस यहां चक्कर मारती रहती है, वो भी भतियारों के साथ, यहां अक्सर नदी के किनारे लाशे मिलती हैं, मौत का कारण कु भूल भेल चयानी, महिल दिल्ली की भूतिया जगों से एक है ये खंडर महिल का एक जमाने में तुगलक वंश का शिकार गहा हुआ करता था इस महिल का नाम की देखने करने वारे महिला के नाम पर पड़ा कहते हैं कि इस महिला में सूरज ढलते ही नकारात्मक शक्तिया भटकने लगती हैं। लगती हैं।